नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारे YouTube channel result गुरु के ऊपर। और हमारा कैलेंडर का पोर्शन चल रहा था। जैसा कि मैंने आप सभी से बताया कि हमारे कैलेंडर का, आज का हमारा कैलेंडर का पोर्शन है बेटा पार्ट 4, यानी कि चौथा भाग। और कल की क्लास के अंदर हम लोगों ने जो सेशन दिया, डेट आपको कोई भी दे रखी है और दिन आपको निकालना है सर, ठीक है। डेट आपको गिवन होगी पहले से और डे आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि कौन सा वार होगा, ठीक है। और डेज वगैरह ये सारी चीजें आप देख चुके हैं बेटा। केवल हमारा जो काम है आज वो है बेटा इसके ऊपर। ये वाले क्वेश्चंस हमने कल की क्लास में किए थे। कोई डेट आपको दे रखी है और आपको वार फाइंड आउट करना है। अब बेटा मेरी बात समझना ध्यान से, आज हम चलेंगे सर कौन कौन से ईयर्स जो हैं वो रिपीट होते हैं, रिपीटेशन ऑफ ईयर के अंदर, मतलब किस किस साल में कैलेंडर जो है वो रिपीट होता है। देखो बेटा बात ऐसी है, मैं इस समय बात कर रहा हूँ बेटा कैलेंडर के रिपीटेशन की। इसका मतलब ये है कि जैसे इस समय 2022 की साल चल रही है, ठीक है, तो बेटा 2022 की साल में आप भी जानते हैं बेटा 2022 की साल जो है वो सिंपल ईयर है, ठीक है। जनवरी का महीना आएगा बेटा इसमें, फरवरी का महीना आएगा बेटा, मार्च का महीना और अप्रैल का महीना। बेटा एक चीज आप ध्यान से सुने, किसी ने मुझसे बोला कि 2022 का जो कैलेंडर है ना, 2022 का जो कैलेंडर है वो 2028 में पूरा का पूरा रिपीट हो रहा है। सर 2028 में भी जनवरी का महीना आएगा और सर फरवरी का महीना भी आएगा। सर फरवरी के महीने में 2022 में तो 1 से लेकर 28 दिन ही होंगे, लेकिन 2028 क्योंकि ये लीप वर्ष है, 4 का पूरा पूरा भाग जा रहा है, तो इसके अंदर 1 से 28 दिन तो इसमें भी होंगे, ठीक है। बेटा आप मेरी बात सुनो, 2022 में 28 के बाद में अगला जो दिन आएगा वो मार्च का 1 तारीख आएगी, लेकिन यहां पर 2028 की साल में इसके अंदर मार्च की 1 तारीख से पहले 29 फरवरी आएगी बेटा। फरवरी की 29 तारीख निश्चित रूप से इसके अंदर आनी ही आनी है, ठीक है। तो जैसे ही फरवरी 29 आएगी ना, 28 का कैलेंडर 22 में रिपीट कर ही नहीं पाएगा। आगे की सारे डेज जो हैं वो चेंज हो जाएंगे। मान लो यहाँ पर तो 1 मार्च को आ जाएगा बेटा, 1 मार्च को, जैसे यहाँ पर 28 मार्च को अगर वेनसडे है तो 1 मार्च को बेटा यहाँ पर तो थर्सडे आ जाएगा। और अगर यहाँ पर बेटा 28 मार्च को वेनसडे है तो 29 मार्च को ही थर्सडे आ जाएगा, यानी 1 मार्च को 29 फरवरी को ही थर्सडे आ जाएगा, 1 मार्च को बेटा आएगा फ्राइडे, ठीक है। आगे के पूरे महीने का कैलेंडर जो है वो गड़बड़ हो जाएगा, चीजें आपस में मैच नहीं कर पाएंगी। तो मेरा कहने का मतलब, ये जो एग्जाम्पल बताने का मतलब है वो मतलब समझें बेटा, ये सिंपल ईयर है बेटा, और यहां पर ये जो है बेटा ये लीप ईयर है। एक सिंपल ईयर का कैलेंडर लीप वर्ष में रिपीट नहीं करता है बेटा, ठीक है, और एक लीप वर्ष का कैलेंडर सिंपल में रिपीट नहीं होगा। लीप वर्ष का कैलेंडर अगर रिपीट होगा तो लीप में ही होगा, और सिंपल ईयर का कैलेंडर अगर रिपीट होगा तो सिंपल ईयर में ही होगा बेटा, लीप में नहीं होगा। ये बात आप अपने दिमाग में अच्छे से आ जाओ बेटा। अब मेरी बात समझे बेटा, इस दुनिया में चार ही टाइप के वर्ष आते हैं। एक तो आता है 1996 की साल, जिसे हम लीप के नाम से जानते हैं। उसके जस्ट बाद में आता है बेटा 1997 की साल, बेटा इसे हम सिंपल ईयर के नाम से जानते हैं। उसके बाद आता है बेटा 1998 और 1999, उसे भी हम सिंपल ईयर के नाम से ही जानते हैं। इसके तुरंत बाद में बेटा वही काम दोबारा 1999 के बाद में 2000 की साल, यानी वापस लीप वर्ष। उसके बाद सिंपल ईयर 2001, 2002, 2003, यही चलता रहेगा बेटा, हर वर्ष में यही होगा प्रोसीजर। बेटा एक बात समझें आप, लीप वर्ष का जो कैलेंडर होता है सप्ताह में 7 दिन होते हैं और हर 4 साल में एक लीप वर्ष आता है। बेटा सप्ताह में होते हैं 7 दिन और हर 4 साल में आता है लीप वर्ष, इसीलिए 7 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे बेटा 28 आएगा। हर 28 साल में लीप वर्ष रिपीट होता है बेटा। लीप वर्ष रिपीट यानी अगर इस बार 1996 है तो अगला जो 1996 का कैलेंडर एज it is जो पूरा रिपीट होगा ना, रिपीट मतलब कोई भी तारीख जनवरी से लेकर दिसंबर तक की कोई भी तारीख हो बेटा, चाहे जनवरी की 31 तारीख है अगर मंडे है तो उस कैलेंडर में जो रिपीट वाला कैलेंडर है उसमें भी 31 को मंडे होनी चाहिए बेटा। अगर नवंबर की 2 तारीख को बेटा ट्यूसडे है तो नवंबर 2 को ट्यूसडे ही होना चाहिए। उसे कहते हैं 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक के सारे दिन सेम होना, उसे कहते हैं कैलेंडर ऑफ रिपीटेशन, रिपीट हो रहा है कैलेंडर। आ जाइए बेटा, बेटा बात समझो, मैंने अभी अभी जस्ट बताया आपको लीप वर्ष का कैलेंडर कितनी साल में रिपीट होता है, 28 साल बाद। बेटा 1996 में आप अगर 28 जोड़ लेंगे तो आप देख लें कितना आ जाएगा, 2024। हर लीप वर्ष का कैलेंडर 28 साल बाद रिपीट होगा। अब आ जाए बेटा 1997 का कैलेंडर, ये बेटा 1997 जो है इस पर फोकस करेंगे थोड़ा।
ये लीप वर्ष के तुरंत बाद आने वाला साधारण वर्ष है बेटा। लीप वर्ष के तुरंत बाद आने वाला साधारण वर्ष, सिंपल ईयर, लीप वर्ष के तुरंत बाद आने वाला। बेटा ये कौन कौन से हैं, और भी हैं क्या? हर लीप वर्ष के बाद सिंपल ईयर आता है बेटा। 1996 के बाद 97, 2000 की साल के बाद 2001 की साल, बेटा 2004 के बाद में 2005 की साल। हर लीप वर्ष के बाद आता है एक सिंपल ईयर। बेटा जो लीप वर्ष के तुरंत बाद आता है सिंपल ईयर, उसका कैलेंडर रिपीट होता है 6 साल बाद। एक बार मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं बेटा। मान लीजिए 1 जनवरी 1997 को सोमवार है बेटा, तो जब तक 1 जनवरी 1997 को सोमवार नहीं आएगा जब तक मैं चलता रहूंगा बेटा। 1 जनवरी 1998 वार हो जाएगा बेटा मंगलवार, 1999 बेटा वार हो जाएगा बुधवार, 2000 की साल बेटा वार हो जाएगा थर्सडे, और क्योंकि ये लीप वर्ष है फ्राइडे कट जाएगा, वार हो जाएगा बेटा सैटरडे 2001 को। क्लियर है? 2002 की साल बेटा वार हो जाएगा संडे, और 2003 की साल बेटा वार हो जाएगा मंडे। क्लियर है फंडामेंटल सभी के? आप ये बताओ कि मंडे से मंडे आने में टोटल कितने, 1 2 3 4 5 6, कितनी साल के बाद कैलेंडर रिपीट हुआ है? 6 साल के बाद। इसीलिए मैंने कहा लीप वर्ष के तुरंत बाद आने वाला कैलेंडर रिपीट होता है बेटा 6 साल के बाद, यानी ये भी कितने साल के बाद रिपीट होगा? 6 साल। 1997 में 6 जोड़ दो 2003। बेटा 2000 की साल का कैलेंडर रिपीट होगा 28 साल बाद 2028 में। बेटा 2001 का कैलेंडर रिपीट होगा 6 साल बाद 2007 में। 2004 का कैलेंडर होगा 28 साल बाद यानी 2032 में। 2005 का कैलेंडर होगा 6 साल बाद 2011 में। देखते जाओ, फॉर्मूला देखते जाओ बेटा। आगे देखो बेटा, अब लीप वर्ष के जस्ट बाद में आने वाला जो सिंपल ईयर है उसके बाद में दो सिंपल ईयर और आते हैं जो लीप वर्ष के तुरंत बाद नहीं आते हैं। लीप साधारण वर्ष तो है लेकिन वो साधारण वर्ष हैं जो लीप वर्ष के तुरंत बाद नहीं आते हैं। ये वाले 1998 और 1999 बेटा ये वाले लीप वर्ष रिपीट होते, ये वाले साधारण वर्ष रिपीट होते हैं 11 साल बाद। ध्यान देना बेटा, 11 इयर्स के बाद। आपको प्रैक्टिकल करके जरूर दिखाएंगे। इधर देखिए हाँ देखेंगे बेटा, 1991 जनवरी 1998 को मैं मान लेता हूं। सर मैं इस समय 1997 की बात कर चुका हूं। 1996 का कैलेंडर रिपीट होता है 28 साल बाद और 7 का रिपीट होता है 6 साल बाद। मुझे बात करनी है 98 और 99 की। 2000 की साल तो बात ही कर चुका हूं, 28 साल बाद, 2001 6 साल बाद, मुझे इनकी बात करनी है बेटा। सर इस समय मैं 1998 की बात कर रहा हूं, मैं जो वार वहां लिखा हुआ है उसी को लिख देता हूं बेटा, और यहां से लेकर यहां तक दोबारा मैं रिपीट नहीं करूंगा, डायरेक्टली चीजों को पुटअप कर देता हूं। 2003 लिख देता हूं बेटा, 1 जनवरी 2003 वार हो जाएगा बेटा, जो वहां पर है वही लिखना है मुझे, मंडे। बेटा आप यहां से एक बार ट्राई करो, क्या बीच में इस मंडे से पहले कोई ट्यूसडे आया क्या, रिपीट हुआ है सर साल? अभी तक तो मुझे ट्यूसडे दिखाई नहीं दे रहा है बेटा। ठीक है, आगे चलते हैं बेटा। 2003 के बाद में आएगी 2004 की साल, वार हो जाएगा बेटा ट्यूसडे। सर ये तो रिपीट हो गया 1 जनवरी 2004 के अंदर, यानी 1998 का कैलेंडर 6 साल बाद रिपीट हो गया। ध्यान से सुने आप, अभी अभी स्टार्टिंग के अंदर रिपीटेशन ऑफ कैलेंडर में मैंने ये डाउट क्लियर किया था कि कोई भी सिंपल ईयर, ये क्या है बेटा सिंपल ईयर, कोई भी सिंपल ईयर का कैलेंडर लीप वर्ष में रिपीट नहीं होगा। आप 1998 का कैलेंडर 2004 में रिपीट कर रहे हैं, रिपीट होगा, रिपीट होगा, मैं इस चीज को स्वीकार रहा हूं, लेकिन केवल 28 फरवरी तक के दिन रिपीट होंगे। 28 फरवरी तक 1998 और 2004 का साल 28 फरवरी तक बिल्कुल सेम रहेगा। उसके बाद 2004 में जैसे 29 फरवरी आएगी पूरा साल का कैलेंडर गड़बड़ हो जाएगा। तो सिंपल ईयर का कैलेंडर सिंपल ईयर में ही रिपीट होगा, लीप का लीप में होगा। बेटा 2004 में कैलेंडर रिपीट नहीं होगा क्योंकि ये लीप वर्ष है। आगे चलते हैं बेटा, 2005 बार आ जाएगा बेटा, 2004 को ट्यूसडे है तो वेनसडे जो है वो कट जाएगा, वार आ जाएगा बेटा थर्सडे। 2006 के अंदर वार आ जाएगा फ्राइडे। 2007 के अंदर वार आ जाएगा बेटा सैटरडे। 2008 के अंदर बेटा वार आ जाएगा संडे। और 2009 को बेटा वार हो जाएगा मंडे, जो है वो बेटा कट जाएगा क्योंकि ये लीप वर्ष है। 1 जनवरी 2008 की साल लीप वर्ष है बेटा। 2009 की साल बेटा मंडे कट गया, वार आ जाएगा। यहां भी ट्यूसडे, यहां भी ट्यूसडे। बेटा गिनो जरा कितने साल हो गए 1998 से, 1 2 3 4 5, 2003 तक 5, 6 7 8 9 10 और 11। बेटा यहां तक 2009 तक 11 साल हुए कि नहीं हुए?
यानी 1998 का कैलेंडर कितनी साल बाद रिपीट हुआ बेटा? 11 साल बाद। ये प्रैक्टिकल है सर, अगर आपके समझ में चीजें नहीं आई तो प्रैक्टिकल करके देख लें, आप आजमा लें, बात बराबर ही आनी है। सर आ जाए आप बेटा। 1998 की साल और 1999 दोनों बेटा 11 साल में रिपीट होंगी, तो इनमें लगा जोड़ना आपको कितना? 11। तीन टाइप के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। पहला लीप वर्ष का है बेटा, दूसरा लीप वर्ष के तुरंत बाद वाला है बेटा 6 साल बाद, और तीसरा बेटा लीप वर्ष के बाद जो सिंपल ईयर आता है उसके बाद जो और दो सिंपल ईयर आते हैं, मैं बात कर रहा हूं उनकी 11 साल बाद। बेटा हमने किया था रिपीट कितनी साल बाद? 11 साल बाद बेटा। 2002 और 2003 का कैलेंडर 11 साल बाद बेटा। 2005 के बाद 11 साल बाद कौन? 2006 11 साल बाद, 2007 11 साल बाद बेटा। 2008 का कैलेंडर 28 साल बाद, 2009 का कैलेंडर 6 साल बाद, 2010 का कैलेंडर, 2011 का कैलेंडर 11 साल बाद। क्लियर है? आओ बेटा सवालों के ऊपर आते हैं। श्रीमती सुशीला है, उसने अपना जो जन्मदिन है वो 15 मार्च 1997 को मंडे को मनाया। 15 मार्च 1997 को बेटा उसने अपना जन्मदिन जो है वो मंडे को मनाया। तो दोबारा वो अपना जन्मदिन मंडे को ही कब मनाएगी? मतलब दोबारा मंडे कौन से साल में रिपीट होगा? 15 मार्च को ही मंडे आना चाहिए, मतलब पूरा साल का कैलेंडर सेम होना चाहिए। प्लस 1997 बेटा 1996 होता है लीप वर्ष, 1996 is a leap year and 1997 is a simple year, but the simple year is comes after the leap year. Leap वर्ष के तुरंत बाद आने वाला सिंपल ईयर है 6 साल बाद। 1997 में 6 साल जोड़ दें बेटा, टोटल कितने? 2003 ना। 15 मार्च 2003 को सुशीला दोबारा अपना जन्मदिन उसी वर्ष मनाएगी, उसी दिन मनाएगी, मंडे को ही। आगे आ जाओ बेटा, पप्पू की शादी की सालगिरह बेटा 22 जनवरी 2021 को हुई है, मंगलवार को हुई है बेटा। दोबारा मंगलवार को ही मनाना चाहता है अपनी शादी की सालगिरह, तो बेटा 2021 का कैलेंडर दोबारा कब रिपीट होगा? 2020 बेटा लीप वर्ष है। 2021 का कैलेंडर कब रिपीट होगा? 6 साल बाद बेटा कब रिपीट होगा? 2027। क्लियर हो चुके हैं बेटा फंडामेंटल सभी के? फंडामेंटल्स क्लियर होने बहुत आवश्यक है, वरना मामला गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, यहां तक तो बात सब समझ गए, रिपीटेशन ऑफ कैलेंडर तक। ठीक है, अब मैं बात करता हूं सर 18 चलो 15 अगस्त 1847 को मान लेते हैं बेटा सोमवार है, तो 15 अगस्त 1947 को वार क्या होगा बेटा? 100 साल का डिफरेंस है, थोड़ा सा फोकस करेंगे इस सवाल के ऊपर। अच्छा सवाल है ये, अच्छे सवालों में से एक है बेटा। आगे देखते हैं, 15 अगस्त 1847 को बेटा मंडे दे रखा है, यहां भी एक और मंडे कर लेते हैं। वार पूछता हूं मैं, 15 अगस्त 2047 को क्या वार होगा बेटा? यहां पर 100 साल का डिफरेंस है और इस वाले इधर वाले पोर्शन के अंदर बेटा 200 साल का डिफरेंस है। मैंने कहा था अभी अभी जस्ट आपसे, 100 साल का डिफरेंस होगा तो क्या करेंगे, 200 साल का होगा तो क्या करेंगे। पिछले सेशन पार्ट 3 में मैंने बताया था, अगले सेशन में आएंगे ये सवाल बेटा। 100-100 साल का डिफरेंस हो, एक दो दिन ऊपर नीचे हो तो चलता है बेटा। 16 हो सकता है, 17 हो सकता है, 18 हो सकता है। जैसे इसको कर भी लेते हैं, चलो 15 की जगह एक काम करते हैं, इसको कर लेते हैं हम लोग 18 अगस्त, ठीक है, कोई इशू नहीं बेटा। देखो इस समय इन दोनों के बीच में 100 साल का डिफरेंस है और बेटा आपको ये देखना है कि 100 साल में ऑड डेज कितने आते हैं बेटा, पता होना चाहिए बेटा। 100 साल में ऑड डेज 5, 200 में 3, 300 में 1 और 400 में 0। नहीं पता है then आप पीछे का सेशन देखना पड़ेगा बेटा। बेटा 100 साल में ऑड डेज की संख्या 5 होती है ना, इस मंडे में हमें ये 5 दिन जोड़ने हैं क्योंकि आगे का पूछा है, अगर पीछे का पूछता तो घटाते। 1847 दे रखा है, 1747 1747 का पूछते तो लेस कर देते 5 बेटा। अब जोड़ेंगे, जोड़ेंगे ना आप 1847 में 5, सॉरी सोमवार में 5, मंडे में 5 जोड़ेंगे बेटा तो वार आ जाएगा सैटरडे। लेकिन इस समय एक चीज आपको और करनी है बेटा, आपको ये और ढूंढनी है बेटा। 15 अगस्त 1847 से लेकर 15 अगस्त 1947 तक क्या कोई शताब्दी लीप वर्ष आया है बेटा? शताब्दी वर्ष तो आया है एक 1900 की साल, लेकिन ये शताब्दी लीप वर्ष नहीं है, लीप वर्ष नहीं है ना ना। तो बेटा आप मंडे में 5 दिन ही जोड़ेंगे, अगर लीप वर्ष होता तो एक दिन और एक्स्ट्रा हो जाता। देखो बेटा 5 दिन अगर जोड़ते हैं मंडे में, ये 5 दिन जोड़ेंगे, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. आ जाओ बेटा अगला सवाल आइए। 200 साल में ऑड डेज की संख्या 3 होती है बेटा।
क्या 1847 से 2047 तक सेंचुरी लीप ईयर क्या कोई आया नहीं है बेटा? 2000 की साल है। अगर 2000 की साल शताब्दी लीप वर्ष है, ये तो नहीं थी 1900 की साल, ये है, ये शताब्दी लीप वर्ष है, इसका एक और जुड़ जाएगा बेटा। अगर दो शताब्दी लीप वर्ष आ गई तो दो जुड़ेंगे, तीन आ गई तो तीन जुड़ेंगे बेटा। 1847 को सोमवार में 4 जोड़ दो आप, मंडे में एक जोड़ेंगे बेटा ट्यूसडे, दो जोड़ेंगे बेटा वेनसडे, तीन जोड़ेंगे बेटा थर्सडे, और चार जोड़ने पर बेटा वार आ जाएगा फ्राइडे। बोलो बात समझ में आ गई सभी के? क्लियर हो चुका है फंडामेंटल्स बेटा? ठीक है, आ जाते हैं बेटा एक अगले सवाल के ऊपर। 17 मार्च 2047 को बेटा फ्राइडे है, तो एक चीज और बेटा, एक चीज और यहां पर छूट गई है हमसे बेटा, ये जो फ्राइडे आया है ना, ये 15 अगस्त 2047 का आया है। हमें निकालना था बेटा 18 का, तो 16 तारीख को हो जाएगा बेटा सैटरडे, 17 तारीख को हो जाएगा बेटा संडे, और 18 तारीख को हो जाएगा बेटा मंडे। ठीक है, डेट एक दो नीचे ऊपर नीचे हो तो आप ध्यान रखें, थोड़ा भूल गया था मैं, कोई इशू नहीं है, आ जाइए बेटा। 17 मार्च 2047 को अगर फ्राइडे है तो 17 मार्च 2347 को क्या वार होगा बेटा? इस समय हमारे सामने डिस्टेंस will be 300 years. कोई शताब्दी लीप वर्ष आया है बेटा? बीच में डिस्टेंस कितना है? 300 साल का। शताब्दी लीप वर्ष आया सर? कोई भी नहीं है। 2100 की साल बीच में आई है, इससे चलेंगे हम ही तो 2100 की साल आएगी, फिर 2200 की, फिर 2300 की, कोई भी नहीं है बेटा। 300 साल में ऑड डेज की संख्या कितनी होती है बेटा? एक होती है। 300 साल में एक, फ्राइडे में एक जोड़ देंगे बेटा, कितना वार हो जाएगा? सैटरडे। अगर 400 साल का डिफरेंस होगा तो जो वार है एज it is आप लिख देंगे। ठीक है, आ जाइए बैक साइड का एक क्वेश्चन और देखते हैं। 18 अप्रैल 2147 को वेडनेसडे है, तो 18 अप्रैल 1847 को क्या वार होगा बेटा? बेटा 2100 से 2047, 100 साल, 1947, 200 साल, 1847, बेटा कितने साल हो गए?
और 300 साल में बेटा ऑड डेज की संख्या कितनी आ गई? एक आ गई। 100 साल, 200 साल, 300 साल, बेटा 300 साल में ऑड डेज की संख्या एक आ गई। बेटा इसके बीच में आप मुझे ये बताएं, क्या कोई लीप वर्ष आया है क्या? शताब्दी लीप वर्ष, सॉरी, 2147 से 2000, बेटा 2000 की साल जो थी ना वो सेंचुरी लीप ईयर थी। इसको और बेटा जोड़ दें इसमें, लास्ट के अंदर बेटा माइनस का 2 होगा, उस वेनेसडे में 2 दिन घटाएंगे क्योंकि पीछे का पूछा है तो घटाएंगे बेटा। वेनेसडे में एक दिन घटाएंगे, वार हो जाएगा ट्यूसडे, और 2 दिन घटाएंगे बेटा, वार हो जाएगा मंडे। देख ले बेटा, क्लियर हो चुका है फंडामेंटल। आगे की तरफ जाने का, पीछे की तरफ जाने का क्वेश्चंस मैंने हर टाइप के क्वेश्चंस आपको करवा दिए हैं। अगला सवाल देखें बेटा, मान लीजिए कोई रवि है और उसे पता है कि उसका जो बर्थडे है, उसका जो बर्थडे है, बर्थडे, वो 15 से 21 के बीच आती है। रवि को याद है कि उसका जन्म वर्ष 15 से 21 के बीच का है। उसकी बहन सुमित्रा को याद है, उसकी बहन सुमित्रा को याद है कि उसका जन्मदिन 19 से 25 के बीच आता है, तो उसका जन्मदिन कब आएगा? ये आपसे सवाल पूछता है बेटा। बेटा 15 से 21 के बीच की जो डेट्स होती हैं वो मैं एक बार मेंशन कर देता हूं। 15 से 21 के बीच की डेट्स लिखनी है बेटा, बीच की। अगर आप इस 15 को और 21 को अगर आप रिप्रेजेंट करेंगे तो आपका आंसर गलत आ जाएगा। 15 से 21 के बीच 16 आता है, 17 8 महीना नहीं देगा सर, 18 आता है, 19 आता है और 20 आता है बेटा। इन 5 दिन 15 से 21 के बीच आते हैं। और सुमित्रा को याद है कि 19 से 25, तो 19 के बाद में बेटा 20 आता है, 21 आता है, 22 आता है और 23 आता है बेटा, 24। इन दोनों डेट्स के अंदर जो कॉमन डेट होगी बेटा, जो भी कॉमन डेट होगी आपको उस कॉमन डेट को रिप्रेजेंट करना है। 20 है कॉमन डेट, यानी मेरे बेटा रवि का जो जन्मदिन है वो 20 तारीख को होगा। आप बोलेंगे सर दो दो कॉमन आ गए तो बेटा या में क्वेश्चन आएगा, या तो 20 को होगा या 21 को होगा। अगर दो कॉमन आ गए तो दोनों को लिखना पड़ेगा फिर। क्लियर है फंडामेंटल सभी के? लास्ट क्वेश्चन, अंतिम सवाल आपके कैलेंडर के पोर्शन का अंतिम हिस्सा, लास्ट क्वेश्चन बेटा देख लो इसको भी। आज तारीख दे रखी है बेटा, जैसे मान लीजिए 31 अक्टूबर 1988 को कोई राजीव है, उसका जन्म हुआ है बेटा, ठीक है। और बंदा ये बोल रहा है कि आज वो कितने, आज की तारीख हम कुछ भी नोट कर लेते हैं, जैसे मान लो मैंने नोट की 20 अगस्त 2022, 20 अगस्त 2022 तक वो कितने दिन, कितने महीने और कितने वर्ष का हो जाएगा। अंतिम सवाल है बेटा, समझ नहीं अभी नहीं। तो बेटा बड़ा जो भी संख्या होती है उसे हम पहले लिखते हैं और छोटी को बाद में लिख देंगे। बेटा बड़ी संख्या है 2022 वाली जो साल है वो, उसके बाद में है बेटा महीना, महीना अगस्त का यानी 8वां महीना है बेटा, और डेट है बेटा 20, इसे कहते हैं बेटा डेट, इसे कहते हैं बेटा महीना और इसे कहते हैं बेटा ईयर। बेटा हमारे सामने बंदे का जो जन्म है, जो छोटी डेट है वो 1988 को उसका जन्म है, और महीना है बेटा अक्टूबर का यानी कि 10वां, और तारीख है बेटा, नीचे थोड़ा सा स्पेस दे देंगे बेटा, 1988 10वां महीना और तारीख है 31। अब बेटा ध्यान से सुन ले, आज तक वो कितने दिन का और कितने महीनों का, कब, ध्यान से देखेंगे बेटा। इस समय मेरे पास में 20 दिन है और यहां पर 31 दिन है। सर ये डेज है बेटा, मुझे ये बताओ 20 में से 31 लेस होता है क्या? माइनस का आएगा बेटा। यहां से एक महीना हमें उधार लेना पड़ेगा और एक महीने का मतलब है बेटा 30 डेज उधार आएंगे। हमेशा 30 दिन जो होते हैं उन्हें आप इस तरफ से एक महीना जब लाएंगे, एक दिन, 2 दिन, 3 दिन, ऐसे इससे दिन नहीं मांगने। ये बोलेगा मैं दिन नहीं दे पाऊंगा, मेरे पास महीने हैं 8, उनमें से एक महीना दे सकता हूँ। एक महीने में होते हैं बेटा 30 दिन मानने आप बेटा, 30 वो और 20 ये 50 हो गए बेटा। 50 में से 30 गए, बचे कितने? सॉरी 50 में से 30 नहीं गए हैं, 50 में से 31 गए हैं बेटा, बचे कितने? 19 दिन। आगे आ जाओ बेटा। बेटा मेरे पास में इस समय महीने बचे हैं 7, 7 में से 10 तो लेस होंगे नहीं। इधर से एक साल मैं पूरी कंप्लीट वापस ले आऊंगा बेटा। टोटल मेरे पास में साल कितनी हो जाएंगी? 12 और 7 कितनी हो गई बेटा? 19 महीने मेरे पास है। महीने मेरे पास में कितने बचे हैं बेटा? 19। 19 में से बेटा इससे भी बोला मैंने 3-4 महीने उधार दे दे, मैं लेस कर सकता हूँ। बोला एक पूरी साल में दूंगा, 1-2 महीने नहीं दे सकता बेटा। 19 में से 10 गए, बचे कितने? 9 महीने। तारीख है बेटा 31, महीना है 10वां और वर्ष है 1988। इस समय मेरे पास वर्ष बटे हैं 2021 ही बचे हैं बेटा।
2021 और 1988 बेटा 21 साल तो 2021 के हो गए, सीधे सीधे हो गए, 10 साल इसके हो गए, 21 और 10 31, और 2 और हो गए बेटा 33। तो मेरे राजकुमार बंदा जो 1988 31 अक्टूबर को पैदा हुआ था वो इस 20 अगस्त 2022 तक 33 साल 9 महीने और 19 दिन का हो जाएगा बेटा। इस तरीके से एक क्वेश्चन आपसे उसकी डेट पूछने का भी आ जाता है। आज का हमारा कैलेंडर का सेशन जो था वो समाप्त होता है यहीं पर। अब आगे से हम आगे के नए चैप्टर्स को यूटिलाइज करेंगे, हमारे प्रैक्टिस सेशंस वगैरह चलेंगे। और आप सभी को मैं बता दूं कि हमारे चैनल को निश्चित रूप से आपको लाइक करना है, शेयर करना है और बेटा सब्सक्राइब करना है, ये निश्चित रूप से आप जान लें, ठीक है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Harish Rathore result Guru channel पर आपका अगली बार दोबारा स्वागत करने आऊंगा बेटा। नमस्कार।